मेरे प्यारे विद्यार्थियों, मैं ऐसर आपका अपना YouTube चैनल आरकेhou कॉम्पिटेटिव क्लासेटर है, आपका फीर सचागत करता हूँ खास करके जीतने वी नए विद्यार्थिया, जो नए जुर रहे हैं और जो अभी तक नहीं जुर हैं, उनके पास ज्यादा ज्यादा सेयर करिए क्योंकि यह जो कोर्स अश्टार्ट हो चुका है जिसके बाद आपको मैध में कोई प्रोब्लम होने वाला नहीं है तो रेशियो भी अश्टार्ट कर चुके हैं उसका वीडियो आपको रिवलर मिल रहा है आज मैं लेकर आया हूं बेसिक का अग रखना है और अब मैं आपको बोल रहा हूं कि 25 तक क्योब डायरेक्ट रखना है 25 तक क्यूब तक एकदम 25 24-20 20 माइं में हमारे उसका क्यूब क्लिक कर जाए तो वो क्यूब याद रहना चाहिए यह सब तब पायदा करेगा जब हम लोग और क्यूब पढ़ेंगे जिससे र कर चुका हूं बारीकी से एकदम तो उसको धेख जरूर लिए क्योंकि बर्मूल पढ़ना बहुत आसान होगा मज़ा भी आएगा डिस्क्रिप्शन में लिंक बिल जाएगा तो पचीस तक का स्कार में लिक भी दिया हूं इसको याद कले एकदम कंठास्ट जैसे कोई बोले जिसका नहीं याद है 45, 64, 62, 63, तो उसका स्कार हम लोग कैसे करें तो समझ लीजे पहले तो इसको एक बार में बोल देता हूं आप सभी भी साथे बोले एक का क्यूब एक दो का क्यूब आठ तैस चार का क्यूब चौब साथ पांच का एक सोपचीश चे का क्यूब दूसर स इसके दो कि अच्छा करना चाहिए पचीश तक क्यूब आठ चाहिए तक करना चाहिए तक और पचास तक स्कौइर याद रहना चाहिए तक कभी बी कलकुलेशन कहीं भी करना हो तो फास्ट हो क्योंकि कल्कुलेशन फास्ट है आपका मैध फास्ट हो जाएगा बहुत मज़ आएगा क्यूब याद होना चाहिए अब इससे बड़ा पूछेए आपसे पूछ दिया कि भी आलिस का क्यूब करो जी ठीक है यह आपस तेरा ये 13824 आता है या नहीं आता है किसी का भी इस में तड़ से हम लोग बनाई हैं कैसे बनाएंगी ज़रा ध्यान दीजे आस्कौार भी दो अंकर सिखाये थे आपको कि बस एक भू ध्यान देना है यहां मैं कुछ लिख ने रहा हूँ मैं यह चार कोशन बताऊँगा चार दहाई का घं ठीक है दूसरा काम करना है दूसरा इकाई का बर्ग करके सबसे गुणा सब अंक से जैयां का आपको दिख रहा है सबसे गुणा तीसरा काम करना है दहाई का बर्ग करके सबसे गुणा अल्लाष्ट में चौथा काम करना है चौथा काम दहाई का घं यह चार काम करना है और यह चार काम मात्र सेकेंडों में करना है है एप फोट अफ़र लोग सकते हैं कि प्रैक्टिस राखन निरीभर करता है वुइन होगं देखें अध्युरा-पानीजेश घंध सकते आठ लिग दे उसके बाद दूसरा कामिका ही का बर्क कर के सबसे मुझा दू के सक्षार, चार। उसके आख सबसे मुझा चार, और तालसे, तुछ Delघس के आठe बचा कितना चार? खिर सबसे मुझा, ता长 किस आख सबसे 2-09, Northern 32 , PM तो दस मैति में चार के घञ चारो सट दास चवित चयू रहताई ऐक पार फिर देखें दूसरा कांग र 고uw करके सबस्च्राइन करने के लिए करने के लिए कल्कुलेशन आप जीतना याद रखेगा यह तरीका की जैसे सुवा सुवा बयाम ने हो जाता है लोगों के स्वास्त के लिए मैट के स्वास्त ठीक करने के लिए कल्कुलेशन एक बैयाम है कल्कुलेशन आप डेली दस मिनिट बिस मिनिट अलग से बनाते हैं तो आपका मैट बहुत बेटर हो जाएगा यहां फिर सही दूका क्यूब आठ दूका स्कॉब आठ चार चार चुचक सोला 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 दूनी बा दोसो Chicxo के पांच बच्चा कितना है बारा याद रखेएं बांच свой सब ब armas फखें के पांच पांच क्यूब पहले करना है पहला को एक हैं घंथ लो इक स्कॉलपग है तो पांच बच्ष कह सुनौना सूउता全 दी एन चूंप नि पूंस सूंपट। तिनसो भाराग 2 बचा एक तीस वाराँ का एसे लिखते हैं इसका दू एक तीसी येशिम है किता है एक तीस बचा भें किता है और इसको चार चार के स्कWAR आद अचीजिद्रा असी तेस तिया दूसो चाली सुन चाली सब एक तीस जोड़िएगा है। 64 में 27 जोड़ के देख लीजिए आजाएगा 192 64 में 27 जोड़ कितना आगया 192 हमनों कांसर हो गया 195 क्लियर है 64 का क्यूब का हमें 4 के क्यूब 1 अंक का घंपहले करेंगे तो 1 अंक चार 4 के क्यूब 64 के 4 बचा कितना 6 याद रखे अब चार के स्क्वाइगा 66 अब 96 को 3 से गुना करिए 96 तिया 96 को 3 से गुना करिएगा तो 96 तिया आएगा 288 वो लिए सर्य अतना जल्दी कैसे कर लिए हम 96 को 100 मान लिए साव तिया 3 सव अब 94 का मैं तो 4 तिया 12 घटा दिये माहिंड में इतना कल्कुलेशन की तो कितना हो गया 288 फिर से 4 का घण 64 की 4 बचा 6 4 के स्क्वाइग कितना 16 सो चर्च च्वाइग 96 तिया 288 288 और 6 288 और 6 कितना हो जाएगा 94 294 के 4 बचा कितना 39 क्यों क्योंकि 24 24 बचा कितना 29 अब अंतिम देखे यहाँ फिर से 6 के स्क्वाइग 36 36 36 चवके 144 थोड़ा बड़ा है तो गुना तो करना ही पड़ेगा 6 के स्क्वाइगा 36 चवके 144 144 तिया तो 44 तिया होता है आपको 144 तिया बो रहा है 144 तिया 144 तिया 432 क्योंकि 44 तिया 132 होता है 47 432 तो 432 और आपका कितना बचा हुआ था तो बोले यह सर 29 बचा चुकि 94 में 24 लिखे तो 432 आप 29 32 29 कितना होता 16 16 16 16 161 के 16 161 के 161 161 के 1 बचा कितना 46 26 कितना बचा 46 अब आई यालती में 6 के क्यूब 26 16 26 26 चुड़िये 26 16 16 16 16 21 24 क्लियर अब यहाँ देख लिजिए 24 24 24 के क्यूब केतना है 13 1824 देखते आता है कि नहीं आता है 4 के क्यूब विकाई का क्यूब च्जार के क्यूब 64 के 4 बचा के नहीं आछे चार के स्ववार सुल्या 22 32 32 32 36 6 102 के 2 बचा 10 दू के स्ववार 4 46 16 11 14 14 10 58 58 55 52 28 55 38 38 3824 क्यी गया हुआ यह हुआ सबसे गुना फिर दाएंगा अब सुछे कि एक ही संक्या को तीना आप गुना करें तो बड़ा रहेगा उसमें तो आपको थोड़ा मांड लगाना ही पड़ेगा आप रैक्टिस करें तो कुछ नहीं जी वे में आप किसी भी संक्या का घं कर सकते हैं जैसे दो मैयार बताता तो देखिए, एकाई का घंट, तीन का घंट केतना, देखिए, यहाँ पर आया है ना, 12166 राजाएगा, देखिए, आप भी कर सकते हैं, तीन का क्यूब केतना, तो 27 के साथ बचा दूब, अब तीन के असकार नो नो दूने 18, 18, 18, 24, 26, 26, बचा पाँच, फिर दूब के असका कोई दिकत नहीं है, इजी बे में, बाकी तो आप याद रखेगा, तो ही ठीक रहेगा, तो आपको मैं दो देता हूँ, इसको आपको करना है, एक तीरपन का घंट, तीरपन का घंट, आपको कमेंट में इसका जवाब देना है, और एक आपको करना है, एक आपको करना है, त लगा तो लाइक करिए और सभी बीजार्थिए को सेर करें आप काल्कूलेशन से नहीं भाग सकते हैं मैं मानता थोड़ा बोरिंग है लेकिन इससे भागे तो पूरा माय थुकूर हो जाएगा ठीक है लाइक करिए और दोस्तों को सेर करिए वीडियो को तक देखने के लिए ध